Good morning friends, welcome back to my channel. आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी अपनी चैनल Vibha's Life में। होप करती हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हम लोग भी एकदम अच्छे हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है मेरे यहाँ मॉर्निंग ड्यूटी चल रहा है, क्योंकि हम हर ब्लॉग में बताते हैं, इसलिए बोल रहे हैं कि आप लोगों को जो मेरा ब्लॉग देख रहा होगा उसको पता है कि इस टाइम मेरे यहाँ मॉर्निंग ड्यूटी चल रहा है। तो हम सुबह उनको रोटी और दाल सब्जी बना करके दे दिए थे, चावल नहीं बनाए थे। अब चल रहे हैं, अभी हम अपने लिए सुबह वो साढ़े छः बजे चले गए, तो आज हमको जुम्बा क्लास भी नहीं जाना था, तो हम फिर से सो गए। और अभी टाइम हो रहा है साढ़े दस, तो अभी नहा धुला लिए हैं। अब चल रहे हैं अपना हम चावल बनाएंगे और आज बनाएंगे एकदम टेस्टी झन्नाटेदार टमाटर की मस्त चटपटी सी चटनी। तो चलिए देखिए हम कैसे बनाते हैं tamatar ki chatnye, थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं चटनी और अभी हम चावल बनाएंगे। तो चलिए चलते हैं किचन में।
तो फ्रेंड्स ये देखिए हम सुबह का बनाए हैं दाल, अभी उसको पलट करके उसमें हम चावल रखेंगे, उसी कुकर में रख देंगे दाल, मतलब दाल पलटने के बाद। और ये टमाटर उबालने के लिए हम पानी रख दिए हैं खौलने के लिए। ये टमाटर का चटनी बनाएंगे, तो इसको थोड़ा सा दस मिनट के लिए बॉईल करेंगे। बॉईल करने से पहले इसके पीछे मतलब प्लस का निशान बना देंगे, ऐसे छिलका एकदम अच्छे से उतरता है। तो ये देखिए मेरा पानी बॉईल हो चुका है। अब इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद इसको ढक के पाँच मिनट तक पकाएंगे ताकि इसका छ-, मतलब इसका छिलका, सॉरी, इसका छिलका अच्छे से छोड़ दे। तो ये देखिए ये टमाटर का छिलका छोड़ना शुरू हो गया है। इसको कट लगाते हैं तो एकदम अच्छे से इसका छिलका निकल जाता है। तो ये देखिए इसका छिलका उतरने लगा है। अभी इसको उतार करके ढक देंगे और पाँच मिनट तक ढका हुआ छोड़ देंगे। फिर उसके बाद इसको निकालेंगे, पाँच मिनट तक छोड़ देंगे तो जो थोड़ा मोड़ा बाकी होगा वो भी उतर जाएगा। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद हम इसका छिलका उतार ले रहे हैं। पूरा एकदम बढ़िया से छिलका उतर जा रहा है। अ, ये चटनी बनाने के लिए बहुत ही अच्छा ये रेसिपी है, आप लोग ज़रूर देखिएगा पूरा, बहुत ही टेस्टी लगता है। और मेरा चावल भी हो चुका है, तो अभी हम गैस बंद कर देंगे और ये टमाटर का छिलका उतार के इसको पीस लेंगे। तो ये मेरा बड़ा वाला जार है, छोटा वाला मेरा जार कुछ ज़्यादा ही छोटा है तो उसमें दो तीन बार पीसना पड़ता, तो हम बड़ा वाला ही ले लिए हैं। इसमें पूरा टमाटर हम पीस लेंगे, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, वैसे भी इसमें इतना पानी है तो पीस जाता है। तो अभी हम चावल को हटा करके इसी पे कढ़ाई चढ़ाएंगे बनाने के लिए। ये देखिए हम पेस्ट बना लिए हैं एकदम महीन tamatar ke chatnye. देखिए बिना पानी डाले इतना टमाटर में खुद ही पानी होता है। तो अभी हम कढ़ाई चढ़ा लिए, इसमें तेल डालेंगे सरसों का।
तो सरसों का तेल इसमें थोड़ा सा ज़्यादा पड़ता है। <laughs> हाँ थोड़ा सा ज़्यादा, दो बड़ा बड़ा चम्मच, दो चम्मच इसमें तेल है, बड़ा वाला चम्मच है भाई, छोटा नहीं। तो और ये है लहसुन लहसुन को हम कूट लिए हैं अच्छे से, पीसेंगे नहीं, कूटेंगे। कूटा हुआ का फ्लेवर अच्छा आता है। तो अभी मेरा तेल गरम हो गया, इसमें जीरा डाल दिए, एक चम्मच राई डाल दिए और ये जब चटक गया है उसके बाद हींग डाल दिए और हींग भी मेरा हो चुका तो इसमें अभी लहसुन डाल के अच्छे से लहसुन को भूनेंगे। इसका सुनहरा होने तक, लहसुन गोल्डन होने तक। और इसमें हमको ना राई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तड़के में राई ज़रूर डालिए, उसका टेस्ट बहुत अच्छा। और कड़ी पत्ता अगर आप लोगों को पसंद है तो वो भी वो भी मतलब डालिए, टेस्टी लगता है। और ये मेरा लहसुन हो गया तो ये तीखी मिर्ची है लाल पाउडर और ये है कश्मीरी मिर्च। ये इससे कलर बहुत ही सुंदर आएगा और टेस्टी लगता है। वो लोग बोलते हैं ना, पहले के लोग बोलते थे कि खाना खाने से पहले आदमी आँखों से खाना खाता है तो आँखों को जो भा जाए उसका टेस्ट भी अच्छा होता है। तो इसीलिए तो अभी देखिए टमाटर का पेस्ट डाल दिए हैं और अच्छे से मिर्च में मिक्स कर लेंगे टमाटर के पेस्ट को और इसमें अभी डालेंगे नमक। और जो खाना देखने में अच्छा लगता है ना, वो खाने में भी टेस्टी होता है, सही बता रहे हैं। तो जब देखने में ही अच्छा नहीं होगा तो उसका टेस्ट क्या होगा यार। <laughs> तो इसलिए इसमें हमको तो बहुत पसंद है डेगी मिर्च का कलर और मिर्ची पाउडर, तीखा चटपटा बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसमें अभी हम देखिए डाल दिए हैं नमक और इसमें एक छोटा सा चम्मच बराबर इसमें डालेंगे चीनी ताकि चीनी और नमक दोनों ये बैलेंस स्वाद मतलब स्वाद का बैलेंस बना के रखते हैं। तो थोड़ा सा डालेंगे, ज़्यादा नहीं, मीठी नहीं करना हमको, खट्टा मीठा वाला चटनी नहीं बनाना, ये हमको बनाना है खट्टी वाली ही, लेकिन इसमें थोड़ा सा चीनी डाल देंगे तो इसका स्वाद और भी अच्छा एकदम टेस्टी हो जाता है। तो इसको एकदम बराबर ही हम चलाते रहेंगे, चलाते चलाते इसका सारा पानी सुखा लेंगे। तो देखिए अभी मेरा tamatar ke chatnye में का पूरा पानी सूख चुका है और ये बन चुका है। और इस चटनी को आप एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं और अगर ज़्यादा दिन तक रखना है आपको तो इसमें अभी ये सूख गया है ना, इस टाइम आप इसमें दो टेबल स्पून वाइट विनेगर डाल दीजिए। उसके बाद इसको आप महीने तक रखिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन हम वाइट विनेगर नहीं डाल रहे हैं क्योंकि हम दो चार दिन में ही ये मेरा ख़त्म हो जाएगा। इतना ये टेस्टी लगेगा ना कि आपको बार बार बनाना पड़ेगा, सही बता रहे हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसको आप आलू के पराठे के साथ, ब्रेड के साथ, सादा पराठा हो, या इसको पिज्ज़ा बेस पे भी लगा सकते हैं। इस बहुत ही टेस्टी और चटपटा टाइप में है ये चटनी, बहुत ही अच्छा। इसको आप पिज्ज़ा बेस पे भी लगा लीजिए। इसको सूखी रोटी से भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। जहाँ आपको दो रोटी, दो पराठा, दो पूड़ी खाना होगा, वहाँ पे आप चार खाएँगे। सच्ची बता रहे हैं, बहुत ही टेस्टी, यम्मी यम्मी एकदम बन के तैयार होता है। देखिए, मुँह में पानी आ गया ना। हाँ तो जाइए, देर किस बात की है, टमाटर तो बहुत सारा मिल रहा है, अब जाइए बनाइए फटाफट और खाइए, मज़ा लीजिए। तो अब हम भी चल रहे हैं खाना खाने। तो ये हम चावल निकाल लिए हैं, ये है मेरा दाल। तो ये हम बनाए हैं आज मिक्स दाल है, मूंग और अरहर की दाल। मूंग और अरहर की दाल है, उसमें जीरा, मिर्चा, हींग का छौंक लगाए हैं और उसमें हरा धनिया काट के डाले हैं। ये ऐसे ही टेस्टी दाल हमको बहुत पसंद है, मिक्स वाला। और ज़्यादा नहीं, मूंग का हो गया, उड़द का हो गया, अरहर का हो गया, ऐसे। लेकिन आज हम बस मूंग और अरहर का मिक्स बनाए हैं। और ये है मेरी रोटी, मक्का और गेहूँ का। ये दोनों का मिक्स रोटी है, चावल है। और मेरे यहाँ आज हम बनाए हैं मिक्स सब्जी। तो सब्जी है ये देखिए, मिक्स सब्जी। हम थोड़ा दाल चावल थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में लेते हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा। <laughs> थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लेते हैं और चावल और रोटी थोड़ा कम मात्रा में लेते हैं। और ये रही आज की मेरी चटनी, चटपटी सी तीखे झन्नाटेदार चटनी, वाह, खा लेंगे तो, तो एकदम मज़ा आ जाएगा, करेजा हरिया आ जाएगा। <laughs> गांव के भाषा में बोले तो करीज करेजा एकदम हरियर हो जाएगा आप लोगों का, सच्ची बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये रही मेरी आज की थाली। ये सब्जी, सब्जी मिक्स है, ब्रोकली है, पत्ता गोभी है, बीन्स है, पनीर है। और ये रही मेरी मिक्स दाल मूंग अरहर की। ये रही रोटी, मक्का और गेहूं का मिक्स आटा, ये चावल और ये चटनी, चटपटी सी चटनी। ये रही मेरी आज की हेल्दी थाली। तो आप लोग प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आज का मेरा ये थाली आप लोगों को कैसा लगा और स्पेशली मेरी चटनी, चटनी का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा। अगर ये मेरा चटनी रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। जो नए हैं मेरे चैनल पे प्लीज़ देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। आप लोग मिलते हैं एक ऐसे ही अच्छे से नई रेसिपी के साथ नई ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।